हलो गाईज, वेलकम टो माय देशी किचन आज हम आपके लिए ढ़कला बनाने के लिए हम सबसे पहले बेशन चाहिए, राई चाहिए, हल्डी चाहिए, नमक चाहिए, नेबू चाहिए, इनो चाहिए और दो हरेमिज चलिए बनाते हैं डोकला उसके लिए हम एक बाउल लेंगे उसके अंदर जो हमने बेसन रखा है उसके अंदर डाल देंगे निकाल लेते हैं पेशन के एक बावल में उसके अंदर डालेंगे हम आदी चमच नमक थोड़ी सी हल्दी ताकि उसमें डुकले में कलर आ जाए अच्छे से और ज्वादा कटा निम्बू गो डालेंगे निम्बू से फूल जाता है और अच्छा टेस्ट आता है यह देखिए हमने निचोड लिया है निम्बू अच्छे से अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी पानी से अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा और पेस्ट बन जाएगा इसका दीरे धीरे धोड़ा धोड़ा करके पाने डाले गए देखिए पेस्ट तयार हो गया है धीरे धीरे हमने पाने डाल कर बना लिया है पेस्ट जादा मोटा या गाड़ा या पतला नहीं होना चाहिए अगर गाड़ा हुआ तो जो डूपला है वो अच्छा नहीं बनेगा यह देखिए हमारे इसकी डू की कंसिस्टेंसी ऐसी होने चाहिए अब हम इसमें डालेंगे इनो इनो से यह फूल जाता है अच्छे से और सॉफ्ट हो जाता है तो अब हमने इनो डाल दिया है इनो डाल कर इसको अच्छे से चमच के साथ मिला लेंगे देखिए इसके अंदर फ्लावट आनी शुरू हो गई है हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है हम बनाएंगे हर चीज को देशी स्टाइल में क्योंकि हमारे किचन का नाम है देशी किचन हमारे साथ अब रोज ऐसी ही कुछ नई वीडियो देख पाएंगे अब हम इसको रख देंगे 10 मिनिट के लिए ताकि ये रेस्ट में रहे और अच्छे से फूल जाए अब हमारा बैटर तयार हो गया है पकने के लिए ढोकला बनने के लिए तयार है तो अब हम इसको बढ़ाएंगे कडाही में तो हमने इसको कडाही को गैस पर रखना है गैस अन करनी है हम बनाएंगे नमक के साथ सो अब हम डालते हैं इसमें नमक जो मैं काफिल पार पीजा बनाने में या डोकला बनाने में यूज़ करती हूँ आप भी ट्राइ करिएगा जरूर इसको साथ और इसके अंदर एक बाउल रख देंगे ताकि हमें हम इसके ओपर अपना वो जिसमें पेस्क डाला है वो वाला बाउल इसके ओपर रख सके और अब हम इसको ढखके रख देंगे ताकि स्टीम बन जाए अब हम इसमें लेंगे एक बाउल उसके अंदर थोड़ा तेल डालेंगे ओली बाउल ले लो या कोई रिफाइंड या कुछ भी ले सकते हैं बटर गी और इसको गीस कर लेंगे अच्छे से ताकि वो उसके चिपके ना बाउल में चिपके ना अब ये पेस्ट इस बाउल के अंदर डाल देंगे अच्छे से बाउल को पूरा नहीं भरना है बिकास ये फूल देगा तो बाहर आने के चांसी जूंगे इसके तो इसलिए इसको पूरा नहीं भरना है इसको थोड़ा थ जाहां स्ट्रीम हो गही है हमारी इसमें रख देंगे इस पेष्ट को और अब ऑन ह कोट तेंगे पर असका शक्राइब अब 27-25 मिनिट अब दोपला तयार हो जाएगा तो अब हम इसके बनाएंगे चाशनी खटी मिठी चाशनी उसके लिए पैन लेंगे पैन के अंदर थोड़ा सा ओयर डालेंगे इसको अच्छे से फैला लेंगे सारी जगा पैला लिया जैसे अब फैल गया अब इसके अंदर मस्टर्ड सीड राई इसको कहते हैं वो डालेंगे अब इसको देखिए यह जो राई है अच्छे से पकती पकने पकती है तो यह से आने लग जाती है उपर तो इसमें आप हरी मेच डालेंगे हरी मेच से अच्छा टेस्ट आता है थोड़ा सा नमक टू-टू-ट्री टेबल स्पून ओफ शूगर डालेंगे चीनी वो इसको अच्छे से मिक्स करतेंगे क्योंकि हम चाशनी बना रहे हैं तो उसके अंदर हमें चीनी की जरूरत पड़ेगी अब इसमें पाने डाल देंगे पाने डाल दिया और अब इसको उबलने देंगे हम अच्छा टेस्ट करने के लिए अब इसमें डालेंगे नीबू नीबू से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है खटी में अठा टेस्ट आ जाता है इसलिए हम नीबू डालेंगे कि अच्छा मिक्स कर देंगे जो इसका गवलने देंगे अब हम देखते हैं डोकला हमारा तयार हुआ कि नहीं चैक करते हैं चलो जो जो डोकला दिखरा है उपर से पका हुआ दिखरा है बर शाया अद आसे अच्छा है तो इसको चेक करने के लिए हम लोग चाको लेंगे उसको डाल कर देखेगे देखे अभी कच्छा है तो दिखी रहा है वो चाकू पर लग गया है इसको ढगतेंगे हो जाएगा पांठ साथ मिंट में तयार हो जाएगा इसको ढगतेंगे दुबारा वास्त तीम होने देंगे तो देखते हैं दुवारा से हमार आपके साथ दुब्ला तैयार हुआ। नहीं दुबारा चाको लेंगे और डाल कर देखेंगे इसके अंदर ये देखिए बिल्कुर रेडी है योगी ये चाको पर लगा नहीं है अब देख सकते थे पहले कि तरह नहीं लगा है चलिए इसको निकाल लेते हमने निकाल दिया एक प्लेट में अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे और इसको बावल में निकाल लिया हमने और अब जो हमने बावल में निकाला है इसको कट करके अब हमने जो चाशनी बनाई थी इसकी वोड्स में डाल देंगे हमने फ्रिज में ढलेंगे इसको खटा मिटा टेस्ट आतायस बहुत अच्छा बन जाता है हम यो छफ ईसलिए ड़ रहायं ही चाशनी के अंदर आ कि सौफ हो जाता है और बजार जल सावविशनी के रखताय के लिए तो वै जर्फ हो जैता है तो तो दस्को थोड़े टाइम के लिए यह देखिए हमने अच्छे से तयार कर लिया है हो गया है हमारा डुकला तयार थेंक यू सो मच आपने हमारा ये चैनल देखा तो हो सके तो आप इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए और शियर जरूर कीजिए थेंक यू बाबाई